ये है इंदू ब्रोड्कास्टिंग प्राइवित लिमिटेट और आप देख रहे हैं इंडियन नियूज हर पल हर शन हर सच ओम प्रकास जोसी जी जिला अध्यक्स श्री लखन साहू जी जिला के प्रभारी और आज जिनको जिताने के लिए मैं यहां आया हूँ ऐसे हमारे लोग प्रिय प्रत्यासी स्रीमान इस्वर साहू जी इस्वर जी खड़े ओई यहां जाओ इस्वर जी जोर से ताली बजाईए इस्वर जी के लिए भाई और बेनो आज जब मैं साजा में आया हूँ तब सबसे पहले मा बिमले स्वरी को प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुआत करना चाहता हूँ मा खलारी मा चंद्रहसिनी और मा दंतेश्वरी को भी प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुआत करना चाहता हूँ मित्रो आज भगवान बिर्षा मुड़ना की जन्म जयन्ती है और आज नरेंडर मोदी जी ने बिर्षा मुड़ना को और समस्त आदिवासी भाईयो बेनों का सन्मान करने के लिए आदिवासी गवरव दिन की सुरुआत की है आज आदिवासी गवरव दिन है और आज मैं महान स्वातंत्र सेनानी बगवान बिर्षा मुड़ना को प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुआत करना चाहता हूँ मित्रो चट्थीस गड़ में पहले चरण का चुनाव समाप्थ हो गया है पहले चरण में क्या हुआ वो आप सभी को सुनना है क्या सुनना है पहले चरण में बुपेश कक्का का सुपड़ा साप हो गया है पहले चरण के मत्ता ने ये तय कर दिया है के चट्थीस गड़ में कमल फूल खिलने वाला है बाजपा सरकार और और मुझे आज आज किसी पत्रकार ने बताया कि सट्थे बाज भी अब कह रहे है कि सट्था बाजी करने वाली ये सरकार जा रही है कमल फूल की सरकार आ रही है मित्रो आज अंतिम दिन है अंतिम दिन पर बहुत सारी जगे जाने के लिए डिमांड था मगर मैंने तय किया था कि अंतिम दिन मैं इश्वर साहू की विदान सबा में प्रचार करने जाओं हमारे भाई इश्वर साहू एक प्रत्यासी नहीं है इश्वर साहू प्रतीक है न्याय की लडाई का ये 36 गड में भुपेश कक्का की जो सरकार है बिरनपुर में सांप्रदाईक तत्वों ने भाई इश्वर साहू के बेटे भुमने स्वर को लौंच लौंच कर मार डाला और उपर से उपर से भुपेश कक्का के लोग वहाँ पर साहू जी को चैक लेकर गए नौकरी लेकर गए आप न्याय की मांग मत करो मैं तो धन्यवाद देना चाहता हूं साहू जी को इतनी गरी भी में भी उन्होंने कहा मुझे तेरा रुपिया और नौकरी नहीं चाहिए मेरे बेटे का न्याय चाहिए और आज स्राजा में भरी सबा में मैं कह कर जाता हूं भुमने स्वर साहू को न्याय दिलाने की जिम्मेदारी हमारी है हमारी किसी को भी कानून के साथ खिलवाड करने की चूट नहीं है मैं आज भूपेश कक्का को कहने आया हूँ कि सामपरदाई क्ताकतों के विडिये वाट बेंक की सरण में आप गयो हो 36 गड़ में न कहिर कितने न जाने कितने भूने स्वर साहू सहीद हो गए मगर आपके माथे पर जू नहीं रहेंगे भूपेश कक्का आपका समय अब समाप्त हो गया है उल्टी गींती सुरू हो गई है मैं बताता हूँ भूने स्वर साहू की हत्या करने वाले हर एक व्यक्ति को चून चून कर बारतिय जन्ता पार्टी की सरकार जेल के सलाकों के पिछे डालेगी माताओ भाई और बेनो एक भूपेश कका के राज में बेमे तरा एक लव जिहाद का केंद्र मडा साहू समाज लोधी समाज और गौन्ड समाज की बेटियां इनके निसाने पर है और सरकार कुमकन की नींद सो रही हैं इनको कौन जगा सकता है वह एक भूपेश कक्का जो कौंग्रेस पाटी जो कुमकन की निंद सो रहे हैं उनको कौन जगा सकता है अरे भाई उनको आप ही जगा सकते हो आपका वॉट जगा सकता है सत्रा तारिक को उलट फेर कर दो भुपेश कक्का की सरकार की जगे कमल फूल की सरकार ला दो मैं आपको वादा करता हूँ कि ये जो लव जेहाद चल रही ना करने की किसी की हिम्मत नहीं होगी हिम्मत नहीं होगी भाई और बेनों एक भुपेश कक्का की सरकार ने दूर्ग संभाग को बरबाद करकर रह दिया है एक दूर्ग संभाग रमार सिंग सरकार के समय में सिख्षा का केंडर बना हुआ था पूरे 36 गड़ के युवा दूर्ग में सिख्षा के लिए आते थे रमार सिंग सरकार ने सिख्षा का केंडर बनाया और अपने भुपेश कक्का की सरकार ने सिख्षा के केंडर को सट्टे का केंडर बनाने का काम कर दिया और भाई सट्टा करना था करना था तो अपना नाम रख देते महदेव के नाम को क्यों वही पसंद किया महदेव के नाम को क्यों पसंद किया एक और मोदी जी चंद्रयान को चंद्रमा पर पहुंचता है तो वो स्पोर्ट का नाम सीव सक्ति स्पोर्ट रखकर महदेव और सक्ति को प्रणाम करते हैं और दूसरी और दूसरी और भुपेश कका सट्टे की एप का नाम सट्टे की एप का नाम महदेव एप रखकर महदेव का अपमान करने का काम करते हैं मैं आज बताने आया हूँ भई गलती से भी बुपेश कक्का आ गया ना तो महादेव का नाम आप ले नहीं पाओगे क्योंकि महादेव का नाम आते ही बुपेश कक्का को डर लगता है कि पुलीस आ जाएगी 36 गड़ के युवाओं को सटे के धंदे में लगाने का काम करकर आपने बहुत बड़ा पाप किया है मैं फीर से कहता हूँ बुपेश कका आपकी उल्टी गिन्ती सुरू हो गई है बुपेश कका आपकी उल्टी गिन्ती जोर से बोले आपकी उल्टी गिन्ती पूरे 36 गड़ में बेकारी, बेरोजगारी PSC भरती में घोटाला लोग वहां तक त्रस्त हो गए कि निवस्त्र होकर दलीत उयाओं ने राइपूर में जुलूस निकालना पड़ा आजादी के बाद कोई भी राज्य में निवस्त्र उयाओं का जुलूस नहीं निकला सिर्फ और सिर्फ भुपेश कक्का के शासन में निकला है भाई और बेनो आप चिंता मत करो तीन डिसेंबर को भाजपा सरकार बनने वाली है और मोदी जी की गैरंटी है एक लाख सरकारी पदो में एक साथ पाजर सी भर्दी करने का काम यह भाड़ती जनता पार्टी की सरकार में मित्रो मैं तो स्री राम के नौनी हाल में आया हूँ नहीं नहीं हाल है ना भाई अरे यार बताओ जोर से है या नहीं है एक उसल या माता का घर है या नहीं है मुझे बताओ अयोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए अरे जोर से बोलो बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए एक कॉंग्रेस पार्टी सतर साल से राम मंदिर को लटका रही थी अटका रही थी बटका रही थी मोदी जी ने इसका भूमी पुजन किया और 22 जन्वरी 2024 को राम लल्ला की प्रान प्रतिष्टा वेवद्या के मंदीर में हो जाए अरे साजा वालो ए राहूल बाबा है ना राहूल बाबा जानते हो ना इधर कहीं ही घुमते हैं आज आस पास में ही घुमते हैं और राहूल बाबा 2014 से 19 तक मुझे बहुत परिसान किये भीया आपको मैं सच बताता हूँ साजावालो बहुत परिसान किये मैं पार्टी का अध्यक्सा मुझे हरोत ताना लगाते थे के मंदिर वहीं बनाएंगे तीथी नहीं बताएंगे इसलिए मैं आज साजावालो के सामने राहूल बाबा को तिथी बताने आया हूँ राहूल बाबा 22 जन्वरी 2024 को मुधी जी इसकी प्राण प्रतिष्टा करने वाले हैं साजावालो साजावालो अयोधिया में स्री राम का दर्शन करना है ना अरे जोर से बोलो कहना है ना मेरी मातारी माताओ बैनों को अयोधिया में दर्शन करना है ना खर्चा होगा या नहीं होगा नहीं होगा मैं बताता हूँ नहीं होगा कमल फुल की सरकार बना दो तीन डिसेंबर को बारी बारी सभी 36 गड़ वालों को भाजपा सरकार अयोधिया में स्री राम का दर्शन करा दे माताओ भाई और बैनों यह भाजपा की गैरंटी है अयोधिया में स्री राम लला का दर्शन हम सभी 36 गड़ वासियों को कराएंगी भाई और बैनों यह जो कॉंग्रेस पार्टी है उसने हमेशा पीछड़ा समाज का अपमान करने का सतर साल से आजादी मिली पीछड़ा समाज को समवेधानिक मान्यता नहीं दी हमारा साहु समाज, कूर्मी समाज, कई सारे पीछड़ा समाज को समवेधानिक मान्यता देने का काम उन्होंने नहीं किया नरेंद्र मोधी जी ने पिछड़ा वर्ग आयोग को संवेधानिक मानेता देने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है हमने भाजपा ने पहली बार जोर से ताली बजाना बाद में पहली बार देश को अती पिछडा समाज का प्रदान मंत्री देने का काम भारतिय जनता पार्टी में किया है मोदी जी की मंत्री मंडल में 27 मंत्री पिछडा समाज से हैं 303 सांसदों में करीब करीब 100 सांसद पिछडा समाज से हैं 1358 विधायकों में 27% विधायक पिछडा समाज के हैं और राहुल बाबा OBC समाज को गाली देने का काम करते हैं मोदी जीन ने नीट के परिक्षा में 27% आरक्षण पिछडा समाज को दिया कैंडरिय स्कूल और साइनिक स्कूलों में 27% आरक्षण पिछडा समाज को दिया और पेट्रोल पंप और गैस एजंचियों के डिस्टूबिशन में भी 27% आरक्षण पिछडा समाज को दिने का काम नरेंद्र मोदी दिने किया IIT के अंदर OBC के चात्रों को 1 लाख रुप्या ग्रांट दिने का काम भारती जनता पार्टी ने किया मैं आज इतनी सारी माताए बेहने आई हैं मैं उनको बताना चाहता हूँ कि आप मुझे बताईए ये भुपेश कक्का ने सराब बंदी का वादा किया था या नहीं किया था माताए बताए किया था या नहीं किया था सराब बंदी करी क्या करी क्या उल्टा एक्साइज गोटाले में पांच जार करोड भुपेश कक्का डकार गए बोलिए अबे भुपेश कक्का को वाट देना चाहिए क्या कॉंग्रेस पार्टी को वाट देना चाहिए हमने तय किया है कि 36 गड़ की हर माता को 500 रुपिये में पांच साल तक गएस का सिलिंडर देने का काम भारतिय जन्ता पार्टी की सदकार हमने तय किया है कि हर विवाहित मैला को मेरी बाध्यान से सुनना हर विवाहित मैला को हर साल 12,000 रुपिया चेक से भारतिय जन्ता पार्टी की सदकार सबी लोग, सबी मातारी को मेरा निवेतन है, के बाचपा के कार्यकरता फॉम बरा रहे हैं, फॉम बरा कर रजिस्ट्रेशन करा देना, और ए भुपेश ककका गिरेंटी देते हैं, हम भी देंगे, हम भी देंगे, अरे भाई, जिनकी खुद की कोई गिरेंटी नहीं है, उसकी गैरंटी का कोई मतलब है बताओ है मतलब और हमारा गोशना पत्र नरेंद्र मोदी की गैरंटी है हमने जो कहा है को हम करेंगे वो भी हम बता रहे हैं और रेडि टू इट भोडन की जगे स्वासाहायता जूतों को हम माननेता देंगे और ग्रामिन मैलाओं को रोजगारी देने का काम भारतिय जणता पार्टी करेगी माताओ भाईो और बेहनो एच्छाथीज गड़ के मुख्यमंत्री प्रीपेड मुख्यमंत्री प्रीपेड समझ में आता है न प्रीपेड कार्ड होता है तो जितना रुपिया डालते हो उतना टॉक टाइम होता है समझ में आये अगर 500 रुपिया डाला तो 500 रुपिया की बात कर पायोगे आप 100 डाला तो 100 की 50 डाला तो प्रीपेड मुख्यमंत्री जितनी घूस दोगे उतना ही काम करेंगे वर्ना नहीं करेंगे पूरे 36 गड़ को कॉंग्रेस पार्टी का कलेक्शन सेंटर ATM बनाने का काम यह भूपेश ककार ने किया मैं आज बताने आया हूं 36 गड़ को कॉंग्रेस पार्टी का ATM बनाया और यहाँ पर ढेर सारे गपले घोटाले ब्रस्टाचार किये 6600 करोड का PDS गोटाला 5000 करोड का मादेव एप गोटाला पब्लिक सर्विस कमिशन में गोटाला डिस्ट्रिक मिनरल फ़ंड का 700 करोड का आदिवासियों का पैसा खाने का गोटाला बे-266 SC और ST UAO की फरजी भरती का गोटाला और मैंने मेरे जिवन में पूरे देश बर में किसी ने टेलिफॉन का गोटाला किया, किसी ने तोब का बोफोर्स का गोटाला किया किसी ने गाय के गोवर का गोटाला नहीं किया बोलिए आपने सुना था गाय के गोवर का गोटाला ये भुपेश कक्का ने गोटा अन गोटाले में गाय के गोवर को भी नहीं छोड़ा इसमें भी प्रश्टा चागा हजारो करोड रुपिया अजारो करो डूपिया ये भुपेश कक्का खा गए हैं मैं आज यहाँ पर आपको कह कर जाता हूँ चिन्ता मत करो जो पैसा खा गए है उनको उल्टा लटका कर सीधा करने का काम भारतिये जन्ता पार्ट गरीब का पाई पाई उनसे वसुलेंगे और गरीब के एकाउंट में मेरी महतारियों के एकाउंट में डालेंगे माताओ बेहनों के एकाउंट माताओ भाई और बेहनों 36 गड़ जैसे राज्य में हजारो करोड का गोटाला करने वाले इनको माप नहीं किया जैसे हमारी सरकार थी दस साल तक रमन सिंग को चावल बाबे बाबा के नाम से जानते थी हमने हर गरीब को खाना खिलाया हर आदिवासी के चरण में चरण पादू का पहनाई सिमेंट हब एलुमिलम हब इसपाथ हब सिक्सा का हब बनाने का काम रमन सिंग सरकार ने किया थी और मैं आज बताता हूँ यह दान दान कर रहे हैं 2700 रूपिये से दान खरिते हैं इसमें से 2200 रूपिया मोदी जी का है 2200 रूपिया एड करकर वो बोल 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 करते हैं मगर अब मैं बता देता हूँ हमारी मोदी गैरंटी है कि हर किसान से हर किसान से प्रती एकड 21 फिंटल धान 3100 रूपिया में खरीदे का काम भारती जनता पार्टी की सरकार 4500 रूपिया से तैंदू पत्ता और 500 रूपिया बोनस और 15 दिन की घैरंटी भारती जनता पार्टी की सरकार आदिवासी भाईयों बेनों को देती हैं मित्रो हमने तै किया है कि आने वाले समय में 36 घड को देश का नंबर वन राज्य बनाएंगे सारे राज्यों के बीच में एक स्पर्धा जो मोदी जी ने सुरू करी है इसमें 36 घड पीछे नहीं रहेगा जब हमारी सरकार थी तब मंडरेगा में डोड डेड सो दीन की रोजगारी देने वाला एक मात्र राज्य 36 घड था मद्दूर करने वाली बेहनों को मात्रूतों का अवकास देने वाला सबसे पहला राज्य 36 घड था नगरिय इकाईयों को में आरक्सन देने वाला राज्य 36 घड था भुपेस बगेले पांच साल में 36 घड को करप्शन का हब बनाने का काम किया है माताओ भाईयों और बेनों आज मैं आया हूँ बड़े मन से आपको एक अपील करने आया हूँ आपका वोट आपका वोट सिर्फ भाजपा सरकार नहीं बनाएगा आपका एक वोट भाई भूने स्वर्चाहू को न्याय दिलाने का काम करेगा ये तुष्टी करन की रादनिती को सबक सिखाने का काम करेगा आपका एक वट भूने स्वर साहू को न्याय दिलाने का वट मुझे बताओ सत्रा तारिक को कमल के निसान पर बटन दबाओगे क्या जोड से बोलो दबाओगे इस्वर साहू जी को जिताओगे बाद पास सरकार बनाओगे 24 में मोदीदी को फीर से प्रदान मंत्री बनाओगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए उठाइए दोनों हाथ विजय के संकल्प की मुट्टी बीचे और प्रचंद आवाद से बोलिए भारत मता की भारत मता की बारत मता की वन दे वन दे वन दे हर सच ये है इंदू ब्रोड्कास्टिंग प्राइविट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन निउस हर पल हर शन हर सच